हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो के अंदर हमने ये देखा था कि हम अपने canvas पे किस तरीके से एक स्क्रीन पे बैकग्राउंड बना सकते हैं एक रेक्टेंगल इस्तेमाल करते हुए। इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि हम snake को और apple को किस तरीके से स्क्रीन पे प्लेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो क्योंकि आप स्टेप वन ब्रांच पे होंगे, आपको सबसे पहले करना है गिट चेकआउट डॉट, ताकि आपके पास एक क्लीन स्टेट आ जाए। उसके बाद आप करेंगे गिट चेकआउट स्टेप टू, ताकि आप स्टेप टू वाली ब्रांच पे आ जाएं। अब हम क्या करेंगे, हम दो रेक्टेंगल्स ऐड करेंगे स्क्रीन पे, एक सांप होगा और एक जो है वो apple होगा, लेकिन ये बिल्कुल स्टार्टिंग की स्टेट है। और ये टारगेट है हमारा कि हमारे पास एक येलो कलर का बॉक्स हो, ये हमारा सांप है और ये जो है वो apple है या सेब है, ठीक है। इसकी जो पोजीशन है ये डिफरेंट है और इसकी पोजीशन डिफरेंट है। अब देखते हैं कि इसको कोड में कैसे करना है। तो सबसे पहले क्योंकि हम अपनी स्टेप वन ब्रांच पे हैं, हम करेंगे गिट चेकआउट डॉट ताकि हमारे पास क्लीन स्टेट आ जाए। उसके बाद हम करेंगे गिट चेकआउट स्टेप टू। मेरे पास एक और विंडो खुली हुई है जिस पे मैंने एच टी टी पी सर्वर चलाया हुआ है ताकि जब मैं ब्रांच चेंज करूं तो मुझे दोबारा से सर्वर ना चलाना पड़े। तो अगर हम अपने ब्राउज़र पे जाएं इस पॉइंट पे, तो आप देखेंगे कि अभी भी हमारे पास रिफ़्रेश करने के बाद भी सेम स्टेट है। अब देखते हैं कोड में क्या चीज़ें कमेंट हुई हुई हैं। तो अगर मैं अपनी javascript फाइल में चला जाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ नए वेरिएबल्स हैं और मैं एक्सप्लेन करूँगा ये क्या करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है tiles count. Tiles count basically ये बताता है कि हमारे इस पूरे रेक्टेंगल पे या पूरे स्क्रीन में कितने स्मॉलर बॉक्सेस हैं। इसको मज़ीद एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको canvas ग्रिड दोबारा से दिखाऊंगा। तो अगर हम इस ग्रिड को दोबारा से देखें तो बेसिकली हमारा जो सांप है, जो snake है, वो मूव होता है इस पूरे स्क्रीन पे या इस पूरी ग्रिड पे। अब ये ग्रिड बजाते खुद एक सिंगल स्क्रीन है, लेकिन ये मज़ीद स्मॉल बॉक्सेस पे मुश्तमिल है। जैसे कि हमारे पास अगर हम कहें कि ये ज़ीरो ज़ीरो है तो zero one two three four five six seven eight nine, अगर मैं ज़ीरो से नाइन तक जाऊं तो ये टेन बॉक्सेस काउंट होते हैं। तो नाइन एक्स में और नाइन वाई में अगर हम मिलाएं तो हमारा एक स्क्रीन बन जाता है जो कि टेन बाई टेन मैट्रिक्स का है। इसी तरीके से अगर मैं ज़ीरो से नाइनटीन तक चला जाऊं तो हमारे पास बेसिकली ट्वेंटी बॉक्सेस आ जाएंगे जो कि कहलाएंगे ट्वेंटी बाई ट्वेंटी की मैट्रिक्स। तो हम अपने गेम के लिए ट्वेंटी टाइल्स काउंट कर रहे हैं ताकि हमारे पास ट्वेंटी बाई ट्वेंटी की मैट्रिक्स बन जाए, और वही ट्वेंटी यहाँ पे इस टाइल्स काउंट के अंदर रिफ्लेक्ट कर रहा है, ठीक है।
अब मज़ीद अगर हम आगे चलें तो हमारे पास प्लेयर पोजीशन एक्स है, प्लेयर पोजीशन वाई है, यानी कि प्लेयर के पोजीशन एक्स और वाई कोऑर्डिनेट जो कि है टेन कॉमा टेन, और हमारे पास फिर apple की पोजीशन है जो कि है फिफ्टीन कॉमा फिफ्टीन। ठीक है, अब अगर हम आगे चलें तो हमारे पास गेम लूप के अंदर ही snake की पोजीशन सबसे पहले आती है। तो जैसे कि मैंने पहले कहा था कि जब भी हम किसी नए रेक्टेंगल को ड्रॉ करते हैं तो हम उसके लिए, जैसे कि आप पेंसिल कलर उठाते हैं कलर करने के लिए, वैसे ही हम कलर बताते हैं कि अब कौन सा कलर इस्तेमाल हो रहा है। अगर हम इसको इस्तेमाल ना करें तो यही कलर जो पहले यूज़ हो रहा था उसी से ये रेक्टेंगल भी बन जाएगा जो कि ब्लैक होगा और हमें पता भी नहीं चलेगा कि कुछ ड्रॉ हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, तो हम इस येलो कलर को पिक कर रहे हैं और उसके बाद फिर हम कहते हैं फिल करो रेक्टेंगल को player position X player position Y पे, और आपको नज़र आ रहा होगा कि हमने यहाँ टाइल्स काउंट से मल्टीप्लाई किया है। अब हमने ऐसा क्यों किया है? ऐसा हमने इसलिए किया है क्योंकि हमारे पास जो ग्रिड है ट्वेंटी की, उसका मतलब ये है कि हर बॉक्स जो है वो ट्वेंटी पिक्सल का होगा, क्योंकि हम ट्वेंटी बाई ट्वेंटी की मैट्रिक्स बनाएंगे तो इसका मतलब है हमारे पास ट्वेंटी ट्वेंटी पिक्सल्स का गैप होगा। इसीलिए अगर हमारा प्लेयर पोजीशन वन पे है तो वो एक्चुअली वन पे नहीं होगा बल्कि ट्वेंटी पिक्सल पे होगा। सही है, वो अपने सेकंड बॉक्स पे होगा लेकिन वो ट्वेंटी पिक्सल पे होगा। तो ये वो मैथ है जो कि हमें इंक्लूड करनी पड़ती है। लेकिन बेसिकली हमें जब भी प्लेयर पोजीशन एक्स चाहिए होगी तो हम उसको मल्टीप्लाई कर देंगे टाइल्स काउंट के साथ, जो कि मैट्रिक्स multiplication है एक तरीके से। इसी तरीके से हमारे पास प्लेयर पोजीशन वाई होगी, उसको भी हम टाइल्स काउंट के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो एक्स और वाई की पोजीशन हमेशा टाइल्स काउंट के साथ मल्टीप्लाई होगी। उसके बाद हम इसको देते हैं विड्थ और हाइट, कि इसकी क्या विड्थ होनी चाहिए और क्या हाइट होनी चाहिए। तो जैसे कि मैंने बताया कि हर बॉक्स ट्वेंटी पिक्सल का है, इसीलिए हम चाहें तो यहाँ पे जस्ट टाइल्स काउंट भी दे सकते हैं, जिसका मतलब है कि बीस पिक्सल। लेकिन उससे प्रॉब्लम ये आएगा कि हमारा जो snake है उसमें हमें बॉक्सेस नज़र आते हैं विद गैप, एक एक पिक्सल का गैप होता है, ताकि वो हमें snake की जो पूरी लेंथ होती है या ट्रेल होती है उससे नज़र आए कि हाँ डिफरेंट बॉक्सेस हैं। अगर हम ये माइनस टू ना करें तो हमें कोई गैप नहीं नज़र आएगा snake के बॉक्सेस के अंदर। और आप बाद में चाहें तो इसको खुद भी ट्राई कर सकते हैं कि आप इस माइनस टू को हटा के देखिएगा कि क्या होता है। तो बेसिकली हमें snake के जो बॉक्सेस हैं वो बॉक्सेस अलग-अलग नज़र नहीं आएंगे उस snake के जिस्म के, लेकिन हमें एक snake पूरा एक लाइन में ही नज़र आ रहा होगा। तो इसके लिए हम ये काम कर रहे हैं। अब अगर हम आगे बढ़ें तो दूसरा जो हमारे पास है वो apple है, लेकिन पहले snake को टेस्ट करते हैं। तो अगर मैं अपने ब्राउज़र को रिफ़्रेश करूँ तो आप देख रहे हैं अब ये snake जो है वो टेन कॉमा टेन पोजीशन पे मौजूद है। हम इसको कोई और पोजीशन भी दे सकते हैं, लेकिन आई थिंक कि आपको समझ आ गया होगा कि इससे क्या हो रहा है। अब हम apple को ड्रॉ करते हैं। तो हम इस apple को यहाँ पर ड्रॉ करने जा रहे हैं। तो हम इसको सेव करेंगे और रिफ़्रेश करेंगे।
तो अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर apple आ गया है। अगर आप चाहें तो इसकी पोजीशन चेंज करके चेक कर सकते हैं कि आपको क्या रिजल्ट मिलता है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर मैं किसी भी कोऑर्डिनेट को 20 दे दूंगा तो ये काम नहीं करेगा और जो प्लेयर है या apple है वो स्क्रीन से बाहर चला जाएगा। देखें, टेस्ट करते हैं। तो आपको नज़र आ रहा है कि snake को मैंने 20 दिया था एक्स पोजीशन और वो स्क्रीन से बाहर चला गया था। वो बेसिकली यहाँ है इस साइड पे। वो क्यों? क्योंकि अगर आप प्रोग्रामर हैं या आप प्रोग्रामर बनना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हम ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर मुझे बिल्कुल आखिरी कॉर्नर देना है तो वो 20 नहीं होगा, वो 19 होगा। तो आए इसको ट्राई करते हैं। तो अगर मैं इसको 20 से 19 कर दूं और सेव करूं तो हमारे रिफ़्रेश करने पे ये लास्ट कॉर्नर पे आ गया। ठीक है, यहाँ पे नोटिस करें कि यहाँ पे ये किस तरीके से गैप आ रहा है। जो माइनस टू हमने लगाया था उसका बेसिकली मकसद यही था ताकि हमारे पास विड्थ इस बॉक्स की कम हो और हमें snake के बॉक्सेस अलग-अलग से नज़र आएँ जब snake मूव हो रहा हो। तो इस वीडियो के लिए यहीं तक हम रखेंगे क्योंकि यही हमारा टारगेट था कि हमारे पास स्क्रीन पे snake भी आ रहा हो और apple भी आ रहा हो। नेक्स्ट वीडियो में हम अपने गेम में कीबोर्ड की इंटरेक्शन को इंट्रोड्यूस कराएंगे, जिसका मतलब है कि जब भी आप कीबोर्ड पे कोई बटन दबाएंगे तो snake मूव होगा उस डायरेक्शन में, तो हम एरो कीज़ इंप्लीमेंट कर रहे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।
Make sure to subscribe to the channel for new videos, as I'm planning a lot of content on JavaScript and Angular, maybe on web too. So do it.